वेलकम टो एजुकेशन जेट एजुकेशन जेट आप सभी का हादिक स्वागर करता है परियाबरण की बहुत विकलपी कोश्चन की स्रीज चल रही है आप लोग इसे जरूर देखें चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें परियाबरण की स्वागर कोश्चन है काटे नुवा पत्यों को दर्साकर एक से चक्किस प्रकार के पौधी के बारे में पढ़ा रहा है तो काटे नुवा पत्याबरण पहले आप लोग दिमाग में बैठा है कहां पर पाय जाती है जहां पे पत्यां जो होती है काटे के रूप में बदल जाती है तो जहां पे पानी की कमी होगी पानी की कमी कहां होती है मरुस्थली शेत्रों में तो रेगिस्थानिया मरुस्थली शेत्रों में जो पौधी पाय जाते हैं उनकी पत्यां काटेदार होती है ताकि पानी का वास्वर्षजन ज्यादा ना हो सके और पौधे में पानी की आवस्थे मात्रा बनी रहे अब लोग नेक्स देखते हैं निम्लकित पौधे में से कौन सा व्रिच्च का उधारण है हमारे पास चार ऑप्षन दिये हुए हैं तो इसका जो राइट ऑंसर हो जाएगा हमारा बर्गत यह सब क्वेश्चन आए हुए हैं इसको आप लोग जरूर करके जाएं नेक्स्ट क्वेश्चन बाड से सम्मोधित सम्मोधित पौधे मर जाते हैं क्योंकि सम्मोधित क्योंकि क्या होता है यानी बाड में डूबे हुए पौधे मर जाते हैं क्यों वीजन क्या है इसका क्योंकि मूल स्वसन रुख जाता है तो इससे क्या होता है basically मूल स्वसन रुख जाता है मतलब कोईस का रस जो होता है सा अब हम लोग आगे देखते हैं लॉंग एवं केसर पौधे की किस भाग से प्राप्त होता है हमारे पास चार आप्शन दिए हुए हैं यह बहुत इंपॉर्टेंट है हार एक एक्जाम में यह पूछता है तो बेसिकली किस से प्राप्त होता है भी हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा भी यानि फूल और या जिसको हम क्या बोलते हैं तो इससे पाय जाता है तो केसर का उतपादन भारत ब्हारत में सबसे जादा कहा पाय जाता है जमुकस्मीर और यह सब भी आप लोग याद रख बुखार के लिए यह जोती है जिसका राइट अंसर यह बहुत बार पूछा है इसको आप लोग इंदम रट लीजिए सिंकोना प्लांट से प्राप्त होती है सिंकोना की जो छाल होती है न उससे कुनाई नामक दवाद बनाई जाती है जो मलेरिया के उप्चार में किया जाता है ठीक है अब हम लोग आगे देखते हैं भिंडी में पाया जाता है कि हमारबाद चार अप्शन दिये हुए है तो राइट अंसर इसका देखते हैं तो भिंडी में जो है basically यह सभी पाए जाते हैं यहाँ पर राइट अंसर जो होगा यहाँ पर यह रॉंग हो गया है यह सभी पाए जाते हैं विटामिन C, विटामिन A और फास्पूर अस्तिनों पाए जाते हैं हम लोग आगे दिखते हैं बनो के महत्तो के कारण है हमरे पास चार अप्शन दिये हुए है राइट अंसर इसका जो हो जाएगा हमारा D, Green Gold चीक है, बन हमारे लिए उपयोगियों तो होते ही हैं अब विविन प्रकार के लकडियां, गोवदार सबसे होते हैं, आउसदियां सब किस से मिलते हैं हमारे पेड़ पौदे से ही मिलते हैं तो वन जो है, हरा सोना कहा जाता है इसको, Green Gold नेक्स देखते हैं, भारत का राश्टी है पसू, तो भारत का राश्टी पर हमारे बाद चार अप्शन दिये हुए है तो हमारा D हो जाएगा उप्शन, वाग ठीक है, उसके बाद देखते हैं भारत का राश्टी है पच्छी तो राश्टी है पच्छी हमारा हो जाएगा More फिर देखते हैं, भारत का राश्टी है जली जियू तो यह हमारा हो जाएगा डॉल्फिन अंधि डॉल्फिन नेक्स्ट भारत कर आश्टिय विच चौर अप्शन दिये हुए है हमारा बर्गत हो जाएगा ठीक है यह ऑक्सीजन भी निकालता है इसलिए बहुत इंपोर्टेंट है सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन रात में भी निकालता है निमलिकित में से ज दोनों जीव और उसमें दोनों में मिलता है नेक्स देखते हैं इस पाउधे में पत्तियां हैं जिने सब्जी की तरह प्रयोग में लाया जाता है इसके बीजों से तेल प्राप्त किया जाता है चार आप्शन दिया हुए हैं हमारे पास तो राइट अंसर इसका हो जाएगा सर्सू सर्सू से क्या होता है इसका प्रयोग किया जाता है तेल बनाने के लिए पत्तियां जो होती हैं सब्जी के लिए प्रयोग की जाती है ठीक है किस राष्टी उद्ध्यान को पूर में हेली राष्टी उद्ध्यान कहा जाता है तो हमारा जो है यह हो जाएगा जिम कार्बेट कहां पर है यह उत्तरा खंड में है यह आप याद रखिएगा सबसे पूराना यह है राष्टी उद्ध्यान नेक्स्ट, निम्लखिद में से किस मिट्टी का विस्तार भारत के सारवाधिक छेत्र पर है तो हमारा राइट अंसर हो जाएगा जलोड मिट्टी, इसका सबसे ज़्यादा है बीटी का पास है, चार आप्शन दिये हुए हैं अमारा राइट अंसर क्या हो जाएगा, एक ट्रांसजेनिक पौधा नेक्स्ट देखते हैं, पंखोडियों के अंदर फूल के बीज के कुछ पतली पाउडर जैसी सद्रचनाई दिखाई देती हैं सुन्दर, लाल, बहुड़ा नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं, ग्रामीर्ज हेत्रों में गाय के गोबर से जोपड़ी की दिवारों और फर्ष को लीपा जाता है उन्हें चार आप्शन दियां क्यों लीपा जाता है? बेसिकलिए चिकना और साप बनानी के लिए नेक्स्ट कोश्चन निमलिखित में से कौन सा पादप उत्पात साबून का विस्थापन? तो इसमें राइट अंसर जो हो जाएगा? ये सभी एदू, रुद्राथ, रीठा ये सब क्या होते हैं? इसके पादप नेक्स्ट देखते हैं पादे में जल का अधिग्राण किसके द्वारा होता है? चार अप्शन दिये हुए हैं तो इसका राइट अंसर जो हो जाएगा? हमारा जायलम जायलम क्या करता है? ये नीचे से पादे से जल को ले जाता है अब फुलयम क्या करता है? उपर से नीचे जितने भी पोसक चीजे हैं वो क्या करता है? पूरे पादे में फैलाता है नेक्स देखते हैं पादे में अर्ध सूत्री विभाजन होता है हमारा पाद चार अप्शन दिये हुए है राइट अंसर इसका हो जाएगा A पराग कोस निमलखित में से कौन से पादे दूर दूर परसारित होंगे? चार अप्शन दिया हुआ है तो इसका राइट अंसर जो हो जाएगा? यह हो जाएगा फल द्वारा प्रकेडित पादे थैंक्स पर वाचिन दिस वीडियो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि मैं इसी तरीके से आप लोगं के लिए वीडियो दे कर आता रहूँ